सीवरिश की नई पाइप लाइन और निकास से आपका नेटवर्क बिशानी का मंसूबा पंजाब भर में सीवरिश पाइप लाइन की बहाली के लिए दो अर्ब का मंसूबा मंसूर हकुमते पंजाब ने मनसुबे के असूली मनसूरी दे दी मुल्तान और डीजी हान समेथ सुबा भर में 610 किलो मीटर तक सीवरिश नेटवर्क बिचाया जाएगा मुल्तान में एड़ पर जूले चलेंगे या फिर चार साल से लगी पाबंदी काइम रहेगी फैसला होगा इंस्पेक्शन के बाद पीएचे की जानिप से जूलों के मायार के लिए इंस्पेक्शन शुरू कर दी गई इस से कबल तमाम जूलों का मायार और इंस्पेक्शन लाजनी करा दे दी गई डिरेक्टर इंजिनरिंग की जानिप से बहार्टी कल्चर ब्रांच को उम्रास लाजा जारी जूलों के मायार के हवाले से तीन दिन में रिपोर्ट जमा खरानी की दाए आम इंतहबाद 2018 में कागजाते नामजद की वसूल करने का दूसरा रोज उमीदवारों के जानिब से नामजद की फॉर्म हासिल करने का सिल्फला चारी भावलपूर से वफाकी वजीर तालीब बली गुर्यमा ने हलके ने 170 और पीपी 245 के लिए कागजाते नामजद की वसूल कर लिए पहले रोज 170 अफ़ाद ने कागजाते नामजद की वसूल की ए पाकिस्दान तरीगन साफ के मुल्टान के चार कौमी हलकों से उमीदवार फाइनल एने 156 से शाह मेमूद खुरेशी 157 से जेन खुरेशी 158 से अब्राहीम और 169 से राना कासिम नामजद की के फैसलों के खिलाब समाथ के लिए इलेक्शन अपलेट टर्बियूनल तश्कील लाहूर हाई कोड के आठ चज़िस पर मुश्तमिल इलेक्शन अपलेट तर्बियूनल तश्कील दे दी गई हाई कोड मुल्तान के दो चज़िस अपीलों पर समाथ करेंगे जस्तिक काजी मुहमद अमीन एमद और जस्तिक मिर्सा वकास रूफ मुल्तान चबके जस्तिक मसूद आबर नक्वी बहावद पूर बेंच में समाथ करेंगे इलेक्शन कमिशन की जानेट से विर्फाकी और सुभाई में में तकर्र रोसबादों पर पावंदी आयद कर दी गई इलेक्शन कमिशन ने 31 माई के बाद होने वाले समाम ट्रांसफर पूर्टिंग को मन्सूप कर दिया जरूरी तकर्र रोसबाद दे इलेक्शन कमिशन की मन्सूरी के बाद करने का हुकम जान रहाम हान की किताब की रूनमाई के हिलाप उक में इसना इचारी रहाम हान, हुसेन अकानी और पैमरा सिन नौजून को चवाब तल्ब दर्वास तुजार के मताबिक किताब के शायत मुबईना तोर पर हकायत के खिलाप और गेर मुलके चंडे पर मबनी है रहाम हान की उकिताब के हुआले से इनसाफ लैडbia के रहनमाओ की प्रेस कांफरेंस केते हैं रहाम हान नौलीग की एमा पर इम्रान झाषान के गलाब नामत्सव हरकाद कर रही है मुस्तफा चौहान ने कहा के रहाम खान की खिताब के लिए नून लीग ने फंडिंग की है रहाम खान किताब को बायोग्राफी का नाम दे कर फाज अद्विया और ठरीकिन साब को नुकसान पहुंचाना चाहते है इस सादे रिश्वस्तानी के लिए हकूमते पंचाब का बड़ा एक्ताम सुबह भर के डिप्टी कमिशनर्स को डिप्टी डिरेक्टर एंटी करप्शन के टराथ दे दिये गए जिप्टी कमिशन्स क्रेट सौला ताके किसी भी अफसर के खिलाब महफ़ाना करवाई की सफारिश कर सकते हैं सर्विसीज एंड जर्नल एड्मिनिस्टरेशन डिपार्टमें नोटिफ्केशन चारी कर दिया वहावल विक्टोरिया अस्पताल में नए काइम होने वाले कार्डियक सेंटर में एमिरजन्सी एंजियोग्राफी और एंजियोप्लास्टी जारी आएंदा चन्दिनों में हार्ट सर्जी भी शुरू करती जाएगी प्रोफेसर डॉक्टर जाविद अकबार के मताबिक एक तता के बाद कार्डियक सेंटर में एकाम बेखरीन तरीपे से जारी है मुलकार में कैस्टरो के मरीजों की तदाद में रोज बरोज इजाफा कैस्टरो के शिकार दो सो उनसर मरीज शहर के मुख्लिफ सरकारी हजपतालों में दाखिल दो सो नो मुदासरा फ्राद इप्तदाई से भी इमताद हासिल करने के बाद दिस्चार्ज मरीजों में ज्यादा तर 14 साल से कम उमर बच्चे शामिर मुलतान में पसंद की शादी का मौमला जिला के चहरी मेदाने जंग में बदल गया अदालत में पेश होने से कबल लड़की के वालिदैन ने लड़के को धर लिया जबके लड़की अदालत से भागने में खामना हासित्पूर में समीन के तनासे पर दो ग्रूपों में तसादों फाइरिंग से एक नौजवान मौके पर जाम बहुग 6 सक्मे अपराद विक्टोरिया हस्पताल मौन्तकिल दूसी चानल जोचान में भी जादाग की तनासे पर दो कबीलों में फाइरिंग के तबादले से 6 साला बच्ची चाम बहुग बहावलपूर में भाई के हादों भाई का गतल मौलिस ने भाई को शक्की बिनावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावावाव पर भाई ने भाई को गत्ल कर दिया मुल्जिम ने गत्ल के बाद लाश को बोरी में बन करके चुपाया पॉलीस ने गारवाई करते हुए मुल्जिम को गिरफतार कर लिया लाश भी बरावर मुल्जिम ने गत्ल कर दिया एक करोड बावन लाश मांग ले डिरेक्टर एडमिन के जानिक से अडिशन डिरेक्टर चर्णल MDA को मरासला अचाल हकोमत पंजाब की आएनी मुदद तो पूरी हो गई मगर मनसूबे अधूरे ही रहे खानवाल में करोड़ों रुपे मालियत से लगाए गए वाटर फिल्टरेशन प्लांट का इस्ता तो किया मगर प्लांट चलना सका गुंजान अबाद अईलाकों में लगाए वाटर फिल्टरेशन प्लांट गंदगी के धेर बन गए जिल एंतजामिया और बल्दिया की नाजली के बाई अवाम जाफ़ाने से महरूँ लहूर हाई कोट में निश्टर मेडिकल यूनिवर्स्टी के वाइस चांसलर की तकररी के खिलाफ दरफास पर समाथ जसिश शम्स महमूद मिर्सा ने केस की समाथ से मौसरत कर ली जसिश शम्स महमूद मिर्सा ने फाइल चीफ जसिश को बिजवाते वे केस चसिश शाहिद करीम को देने की सिपारिश कर दी एक और सबूत वतन पर गुर्बान गुजश तरात मस्तौंग धमाके मेतांसा का जवान शहीद शहीद मुनीर एहमद मियाना एस्टी में सूबेदार मेजर थे शहीद का ज़स्दे खासी आईतान सावन चाहिए जवार्टान में अंजमत आशरान और इक्षा यूनियन के देरे एतमाम काला बाग दैम के हक में दौलर्ट गेर पर मुस्वाहराई ड्रेसबट आरिफबट और जवार बलोच समय देगर के शिर्कन हुसाइडीन ने कहा के काला बाग दैम मुलक की अवलीन तरची है काला बाग दैम बनने से मुलक में पानी और विजली का बोरान फत्म हो जाएगा मुलतान में मेको की ना एहली के बाइस तूटा हुआ बिजली का पूल कई मां से लगाया ना जा सका अलफला कालुनी में खंबा तूटने से बिजली के नंगे तार और मीटर जमीन बोर्स मेको की लगफलत पर इलाका मकीन सराफ एहतजाज पूल जल लगाने का मुटालुका सुनावा की रार्मा मार्टिर में सीविच का सिस्टम हराब गंदा पानी बासार और गलियों में जमा हो गया रागीरों के साथ साथ दुकानदारों और गाहकों को मुश्किल का सामना गंदगी और बद्बू से शेहरी परेशान इंतिस्दामिया से चल सफाई का मुटालबा मियावारी के जनरल पोस्ट आफिस में पेंशन लेने वाले उमर रसीरा लोगों को खुआरी का सामना जी प्यू आमले की काम चोरी के बाइस बुजर्ग अपराद दिन भर दूप में सरने लगे चार विंडोस में से सिर्फ एक विंडो पार देरा गाजी खान के मुटिली फिलाकों में गैर इलानिया लोड शेडिंग का सिर्फ लाज़ा जारी शेहर बार में गुजिश्टा कई घंटों से बिचली गाइब रोज़ा अधार मुश्क लास से दो चार दिएच्ट्यू फीडर खासी मेडिकल कॉलिज मॉर्डल टाउन घंटागर और इंडेस्ट्रियल स्टेट में बिचली मौस्वल रीदगा और तार्पूर्ट फीडर बीम बिच्छी से बन वाला मील पर गायर कानूनी तेल की एजंसी में आग भड़क उच्छी दो दुपाने जल कर रात मुले का घर भी मुतासे हैं तेल की रिफिलिंग के दारान सिग्रेट जलाने पर आग लगी रहीम यरहान में एस्पी इंवेस्टिगेशन शार नावास चाचर के सरवराही में इजलास मुनाकित बिच्पी सदक हालिग मसूद भटी अमन कमेटी के मेंबर लाइसेंस होलडर और मुदमे मुजालिस और चलूस में शिर्कत के इजलास में यौमे शहादत हज़त अली र मुल्दान में यौमे शहादत हज़त अमाम अली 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 प्लैन जारी डिस्टिक मुल्दान में कुल बारां जलूस और दस मजालिस का नकात हुगा पलीस अहलकार और अहलकार प्राइसर हंचाम देंगे जलूस और मुझालिस वर चार एस्पेज चोटनडी एस्पेज वाइस इंस्पेटर सायोनाट किया जाएंगे जबकि 1341 कॉंस्टेबल और 45 लेडी कॉंस्टेबल सायोनाट कर दियाकर भावलपुर में डिप्टी कमिश्र और पी एचे अपसरान की डिप्टी कमिश्र आपसरान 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 की डिप्टी कमिश्र जियाबिडी कमिशनर मुल्दान जाहिद सुहिल का शेहबाज श्रीफ अस्पताल का जोर आठीसी ने मुख्लिफ शुबों का मौाइना और मरीजों से मुलाकात की एमसी कार्डियोलिजी सेंटर डॉक्तर जाहिद अक्तर भी हमरादी जीपियो बिहारी सेफ उलाखान का मैलसी डीएटपी ऑफिस का दोरा डीएटपी मैलसी राना अकबर रसूल नादर ने आहम मामलात और क्राइम के हवाले से बुर्विफिंग दी डीपियो सेफ उलाखान के पुलीस हैलकारों और अफ्सलान को बेहतरीन तोर पर ड्यूटी सर अन्जाम देने की हिदाएद आर्पियो मुल्टान मुहम्मद इद्रीस एहमत का जी पियो अमीर सेमुर खान के हमराथ ठाना सदर कहरूर फक्ता का दोरा ठाने की सिपाई, इमारत, माल खाना, हवालात और जीगर जिगों का मौइना किया कैडियों की तफसिलाद भी चेक की मुल्टान एक्साइज डिपार्टमेंट की प्रॉपर्टी ब्रांच की शेहर बार में कारवाईया प्रॉपर्टी टेक्स डिपार्टर्स की साथ दुखाने सील, मुबाईल शॉप्स, जर्नल स्टोर्स, गुदाम और शोरूम्स शामिल दूसरे जाने प्रॉपर्टी ब्रांश ने अबदाली रोड पर बाके सो डिफार्टिर्स की लिस्ट भी त्यार करनी जिन में कमर्शिल प्लाजा, हस्पताल और जीगर शामेर लोजना पॉलीस का हसास एदारों के हमरा, कासिमवाला में सर्च आपरेशन किया गया, कारवाई के दौरांच 17 घरों की तलाशी और 35 अपराद की बायूमेट्रिक तज्रेख देख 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 मुल्तार में थाना कोडवाली के इलाका शास शम्स के करीब डगेती की वार्दा दो डाकु शेहरी मौमद बिलाल से 30 जार और मुबाइल पॉंच शीन का फरार, पुलीस ने तेकिकार शुरू कर दी मियावाली में रेनवे लाइन क्रॉस करते हुए उमर रसीदा शर्फ रेन की जड़ में आकर जाबाग हो गया 80 साला सुलिमान नामी शर्फ सेलो मौमा कारे हाईशी था, रेस्क्यो वान वन टूटू ने लाज्ट की एस्ट्यो एस्पताल मुंटखिल कर दी महालियाद चालिमी दिन के मौका पर मुल्तान और भावलपुर में महत्मे महालियाद के जाने से अगाही वाक का है तमाम शेहरियों को प्लास्टिक बैस का इस्तमाल ना करने की गिदाएश नेली में सियासी समाजी शक्सियाद समेथ शेहियों की कसी तदात मुझूद झालिमी शक्सियाद समेथ शेहियों की की तदात मुझूद और रब अलमेन की गुर्वत हासिल करने का बहतरीन महीना रमजान मभार्ए रोही की खूसी रमजान ट्रांस्वیशन रमजान रोही के संग काम्यावि़ शेह जारी ट्रांस्वیशन में merchस्कॉलर अलमा खदावक्ष और नातखुआं शांप Ergebnis मुझाहर पादरी की शिर्ट हेलने जाने प्लिटन के आगास में बात करेंगे सेहत दुष्णों के हवाले से आपको बताएं के पंजाब फुर्ड उतारिटी ने रम्जान पुबारिक में कारवाईयां जारी रखे हुए हैं मुझाहर पुरात बनाने वाले अलहरम आइस क्रीम, हिरा फूर्ड और मुम्ताब स्वीर्स एंग्लिवर्ड स्वीर्ड गटी गई है बुलगर्ष मुल्तान के जोने जिर्ण कारणर आयन पांच आप गट के बेचने पर सर्वे महरकत किया गया जबके पांच किलो ग्राम, जैजल मयाद, टाइकर और तीन दर्जें तूर्टे क्यों अंडे वीबर आमित कर लिए गए है इसी आवाले से तफिलाश चानेते हैं अधनान से जी अधनान के तफिलात हैं जी बिलकुल पंजाब पूड ताइट की माहे सयाम के बीच में रोजे भी कारवाईयां जारी हैं मुझरे सेथ खुराग बनाने पर सलहरम आइसक्रीम को सील किया गया मुम्ताज स्वीर्ट सेंड बैकर को सील किया गया पूड ताइट की जानब से और रमदान बजारों में भी चेकिंग की गिए जिसमें 24 किलो ग्राम बैलिट से रे भल तल्फ किये गए हैं और इसके साथ 5 किलो ग्राम जाइट जो है पापड़ तल्फ किये गए हैं और 200 साशी गुट का तल्फ किया गया है पूड ताइट की तरजमान से मारी पाद दियत उनका यही कहना था कि रमदान मुबारक में अवाम को मेयारी फ्राम करने के लिए यह जो आखरी अश्रा है इसमें भी कारवाईया जारी रहेंगी बहुत शुक्रिया अधना याकूब आप हमें अपडेट कर रहे थे आगे भड़ें आपको बताएं पंजाब फूड अड़ा होते की कारवाईया जारी दो डेरी यूनर से एक आइस्क्रीम डिस्रिब्यूटर समेथ फूर पॉइंट सारे बमहर, राना नदीम डेरी, हैबराइट स्क्रीम डिस्रिब्यूटर और साइम फूडर मौजे से फुराब मौया करने पर सील जो 70 किलो ग्राम गले सड़े फल सब्सियां 40 मौजे से हदूद और 3 किलो ग्राम गले से फल जो आनाकित गधाना ड्रीप टेारीज हैपर आइस्कीम चैल पराग्स फराटिय पराग्से फराम करने के उस्किल कर विय का वाहिं था ही चाहते फई कहे civ Sound क जो फ currently की रिरएक्टल है हुथ कैना था. हमने शुख में शुख में वडीय का रियूंक गवाव asc a keep जो है वो फ्रोंस कर रहे थी उनके चोटर किलो ग्राम जड़े सब्सक्राइब करें तो काखजात नामजद्गी वसूल करने का आज दूसरा रूस है हलका एन एक सुचवन से साबक वजीर आजम सेद यूसफ रजा गिरानी ने काखजात नामजद्गी खासिल कर लिये हैं रजा मलीक से जी रजा मलीक अबडेट कीचेगा रजा मलीक अगर आप हमें सुपारे तो इस सवाले से अपडेट कीचेगा और उमीदवारों के सुभई उमीदवारों के लिए जो है वो रिटर्निंग अफसान के जो चार बज़े तक उसका उकाते कार रहा है और वहां से एक सिर्चला जो है लोग चारी है इस हमाले से साबिक वजीर आजम सरी दूसरा गिलानी ने आप तक मुल्टान के तीन हर्कों से अपने काख़़ात नामजदगी वसूल की है जिसमें ने 154 ने 157 और ने 158 है ने 154 के अगर बात करें तो आप तक 21 उमीदवार जो हैं वो यहां से मजमूरी तो पर 20 उमीदवार काख़़ात नामजदगी वसूल का चुकी है ने 155 की अगर बात करें तो हम उसमें जो काख़़ात नामजदगी वसूल करने वालों का तादाद है वो 20 हो गई है जब किसी दी कैसे ने 156 में तक 24 उमीदवारों में काख़़ात नामजदगी वसूल की हैं बात करें तो यह वसूली काख अब्दुर्गफाद डोगर चोधरी मुहमद दीन आमिर इलियास डोगर, मुहमद वकास, मुनवर अली, जैन कुरेशी, असाभिक वदिर अद्म सुछिछ अगिलानी के साथवड़े, अली मुसा के लानी शामिजने जबकि अगर बात करें, अन्ने एक सफ़ पचिपन से तो गवर्नर पंजाब अलेक रफीक रज्वाणा के सब्दादे आसिफ रज्वाना ने भी या यहां से काज़ात नामज़तगी हासल किया शेह टारीकtem रच्रीब है पी ठी ए के वो नुमाया है इस तरह से जो काख़ात नामजददगी वसूल के जाने का जो सिल्सला है वो जा रही है और अभी तक किसी उमीदवार की तरह से काख़ात नामजददगी जमा नहीं कराएंगे जी जी बहुत शुक्रिया रज़ाम अलिक आप हमें अपडेट कर रहे थे रुक करें मियावाली का इलेक्शन 2018 के काख़ात नामजदगी के लिए फॉर्म हासिल का दूसरा रोज एन्ने पचानवे के लिए 19 फॉर्म हासिल के गे पीपी 86 में 19 उमीदवार ने काख़ात नामजदगी फॉर्म कर लिए इसे वाले से मज़ीज जामती अख़ात नामजदगी के लिए काख़ात नामजदगी का शुरू हो चुको और आज दूसरे रोज तक एन्ने पचानवे के लिए 19 लोगों ने फाम हासिल किया है जिन में इमरान खान अबैदला खान शादी खेल उसके इलावा बाबर खान समासी डाक्टर सलाओदीन खान ने भी एन्ने पचानवे के लिए फाम हासिल किया है उसके इलावा नवाब अब्दलवहीद खान और नवाब अमीर महमद खान ने भी एन्ने पचानवे के लिए फाम हासिल किया है उसके इलावा मैं आपको बतात हैं और दो दिन बाद कितनी लोग जहां पे आती हैं फार्म तो काफी सारे लोगों ने यहां से हासल कर लिए लेकिन यह फैसला कल होगा यह परसू होगा कि कौन से उमीदवार किस टेकट पे है अलेक्शन लड़े जा रहा है और कौन से उमीदवार जो है अपने काख़जाद नमजद की जहां पे जमक खरवाएगा जी जी बहुत शुक्ति आक्तर मजासा आपका मज़ीद खबरें शामल करेंगे लेकिन एक शॉट ब्रेक के फार हमारे साथ रहीगा बलती दुनिया में भी तहजीद का पुर्वकार चलन कदीम रिवायात और जदीद दौर का जहां ह जो मिलन रोही का हर रंग आपके संग सच्छी और फॉरी खबर का जो सबर 2008 में शेहरे लहौर से शुरू हुआ वो 2017 में पंजाब की रूफ रोही तक पहुँच चुका है आज लहौर में City 42 और ेली 42 फैसलाबाद में City 41 और सारे पाकिस्तान के 24 निउस का नाम गूँज रहा है लहौर से लंदन तक City News Network की मौजूद की हर जगा है पस आप लहौर में हैं तो हम City 42 हैं आप फैसलाबाद में हैं तो हम City 41 हैं आप पाकिस्तान में कहीं भी हैं तो हम 24 News HD हैं और आपका कयाम UK में है तो हम UK 44 हैं और अब हम हैं जनुभी पंजाब की भरपूर आवाज रोही टीवी खबर के सफर में आपका साथ हर खबर गहराई और सचाई के साथ City News Network मुल्की मुष्यत में सबसे एहम किरदार अदा करने वाला काश्टार दिल्गराप मेहनत करने के बावचूर भी परेशान है कच्छे के ढेरों से शहरियों को किन मुश्किलाद का सामना करना पड़ता है यह हम जानेंगे शहरियों से हम आपको दिखाएंगे मुल्तान के मुफ्रिफ इलाकों में जो सिर्विज के मसाइल है क्या लोग इस बारे में आगाह है कि जिन गाडियों में वो सफर करते हैं क्या वो इस काबल है कि वो उनको एक जगा से दूसरी जगा ले जा सके हम इसक निश्टर होस्टिकल बुल्तान में बोची लिए भीत मांगना किस तरह से हमारे मौशरे में एक प्रोफेशन की सूरत इक त्यार कर गया है 14 साल गुजर जाने के बावजूद भी से फाल क्यों नहीं किया गया मुल्तान में पास्टेंड हर्डिकल चर्ट हर्डिकल क्याम 2014 में लाया गया काश्टकारों की तकलीफ हो या सनतों को दरपेश मसाइल खुशी के लम हाथ हो या दुख की कोई घड़ी वडेरों का जुल्म हो या किसी अफसर का अताब एवानों में बैठे हुक्मरानों कर आप में शामिल हुए या नहीं फैसला ना हो सका तरिक इंसाफ ने दोस मुहमद खोसा की बकाईडा शमूलियत का एलान भी तहाल ना किया दोस मुहमद खोसा के शमूलियत का एलान उनके वाले सरदार जुल्फकार खोसा के जानिब से किया गया उनके वाले से मज़ीद जानते हैं वियरो शेफ तयिप साइफ से जी तयिप साइफ बताईए का जिसकुल पांच रोज कबल जो है फापत होंदर पंजाब सरदार जुल्फकार खोसा जो है उनकी जानिब से लाहूर के अंदर इविदाना खान की स्कूल्फी में पाकिस्तन तरीक इंसाफ के अंदर शमूलियत का एलान जो है जाए और इस मौसा पर यह समझा जा रहा है कि सद्दार जोस्मूमत खोसा जो है वह भी इख इलान करेंगी लेकिन अभी तक यह पांच रोज से जाहर बुज़ड चुके हैं और अभी तक जो है किसी जी किसन के इलान जो है कि अभी तक जो है परी पार्टी में कबूल नहीं किया लेकिन आप जो है कि अपर पसंद केट कर ना मिलने के वारे से तक पाकिस्दन तरीक इन्साफ के अदर इलानी एक वह शुवूलियत की इलान नहीं है कि यहां पर जमा करवाएंगे और उसके अबादसा जो आईदा का लायामन है और अपने आईदा की सियासत है उसको किस तरह से चलाएंगे उसका भी इलान करेंगे लेकिन इस तमाम सुरुते हाल में सर्दार जुरुकार खोसा जो है उसके अपने का शिकार आदर आ रहे हैं कि एक बेटा जो है उनको पाकिस्तन तरीक इनसाफ का टिकट आफरी मराहन के अंदर बिल जाएगा लेकिन अभी तक किसी का फैसला नहीं हो सका कि उनको टिकट है वो पाकिस्तन तरीक इनसाफ के नहीं करेंगे बलकि अजाद लेक्शन लेटे को तर्दीज देंगे जारी है तफसिला जानते हैं कंट्रोलर न्यूस नेट वेल जमशेर रिज्वानी से जी जमशेर रिज्वानी अगाद देगा लेकर ये इजलास जारी है तरीक इनसाफ के पालिमानी पोर्ट का और नहां बात ये है कि पंजाब में जो कौमी संब्री की खासाओं से जो नश जारी है और आज जारी हो सकती है तो तवक्व की जारी थी कि आज साक्तान के इनसाथ सब्सक्रिक मुम्किना तोर पे इस्तोर सजाइब का ऐलान पर दिया जाएगा मेदवारों के वाले से कुछ को अगले मतले में किया जाएगा जो मजलों में तरीक इनसाफ अपने मेदव पाहिन लिए जाएगा तो इसा तिजाद जारी में बहुत से उम्मिद बारों ने उम्मीद लगा रखी है। तो बहुत गोर हो रहा है क्योंकि अंदाज़ यह जा जा रहा है कि इसके साथ इसके भी कासल बहरा होगा जी जी बहुत शुक्रिया कंट्रोलर न्यूस सेंट्रल जमशे रिजवानी आप हमें अपडेट कर रहे थे सराकिस्तान डिमोक्रेटिक पार्टी ने खौश्माद अमीदवारों से दर्वासे तल्ब का ली नूनी के लावा किसी भी जमाद से सीट एज़ेस्ट्मेंट हो सकती है मजी जानते हैं जुनेद अनवर से जुनेद अनवर बताईए का जी बिलुकर इस अक हमार से चेर्में सराकिस डेमोक्रेटिक पार्टी राना फौश्माद अनवर थे राना फौश्माद की सराकिके डेमोक्रेटिक पार्टी आलेकशन कमिशन से रिजिस्टर हो गयी है और उने अलेक्शन कमिशन से रिजिस्टर पार्टी होने के साथ ही जो कारकुनान है, जो कारकुनान सराइकी डेमोक्रेटी पार्टी के निशान पर अलेक्शन लड़ना चाते हैं, उनसे दरखासते भी तलब करना शुरू कर दिये हैं, हम उनसे जानेंगे बिल्कुल साड़े मुख्तिलिफ अलाकां तो दर्खास्ता हों दर सिल्सला जारी है लोग बड़े जजबे दा वियन दा इज़ार करें दे पैन असराइन साब ये बताईएगा कि सराइकी डेमोक्रेटिव पार्टी मुलतान के किन हलकों से अपने अमीदवार खड़े करेंगी और क्या आपका किसी जमाद से जो है वो कोई बात चीज़ चल रही है कोई सीट अज़स्मेंट की सवाल से बताईएगा जी बिल्कुल असराइकिस्तान डेमोक्रेटिक पार्टी जी में ना है असा जमूरी लोग हैं कोई भी जमूरी तरीका आईनी तरीका जड़ा है उनको असा बांद ना करे सूँ सारे दरवाजे खुले हुसें लेकिन इस वक्त मुख्तलिफ कैनिडेट्स दर्खास्ता आगें बिल्कुल असा ही दा शॉर्ट लिस्टिट करे सूँ इन्शाला कल तक कोई लोगां को और एह कदर निवारेच मामला फाइनल थी वैसी बाकी मुख्तलिफ पार्टी दी तरफ नजर अंदाज कीता बलके इस पूरे वसेब दे साड़े फंड्स बजट और हकुक देह वाले नाल शब खुन मारा गया ते उनको ता बिल्कुल सोचा नहीं सकता कि ऐसा कोई सॉफ्ट कार्णर ने हूँ उन्दे लावा कोई भी जमात है जड़ी इस वसेब देनाल अपना दावा करें दिये जोड़े हो मर्दा मुखलिस हो मर्दा तो जरूर कंसीडर की तवेस्ट बिल्कुल जो राना फराजनून है उनका कहना था कि उनकी जो पार्टी की तरखास था है ये बहुत जिया जिने दन्वर आपका भकर से आपको अपडेट करें आपको पताएं कि नवानी ब्रादरान ने आजाब हैसित से इलेक्शन लड़ने कहरान कर दिया है इने 97 से सनावला मस्तिखिल इने 98 से रफीज अकबर खान लवानी इलेक्शन लड़ेंगे पी पी नवासी से अभी जोहमत खान इलेक्शन लड़ेंगे इसी अवाले से बात कर लेते हैं प्योरो चीमिया वाली से जिशान सब्द से जी जिशान क्या तफसिलात है जी मिलकुल बक्षर के मकामी सियासी ग्रूप नवानी अवामी महाद की जानिब से अजाड हैसियत में इलेक्शन लड़ने का फैसला वो आज हर्फित तोर पे किया गया है और इसी हवाले से जो इलेक्शन में ये लोगं की सा लेंगे जिशान सियासी ग्रूप अगमी जो है वो रूज पर रहा है प्थर में भी मदबूत जो मकामी सियासी दड़ा है इसने इलान किया जिसमें एने 97 से सनावला मस्टी के एने 98 से रशीद अकबर खान नवानी इलेक्शन लेंगे और इसके साथ पीपी 99 से अमीर महम्मद खान और पीपी 90 और 91 से सहीद अकबर खान नवानी इलेक्शन में हिसा लेंगे जबके पीपी 92 में जहीर अधरा इलेक्श में लड़ेगा और उसके बाद जो है इलान करेंगे कि ये सियासी देड़ा किस के साथ शमूलियत का इलान करता है आप दिला लिदोंने अजाद उमीदवार के तोर पे एक अजाद एसियत से इस दफ़ा इलेक्शन में हिसा लेने का फैसला किया है जी ये बहुत शुक्याद जी शांस का अजाद आपको में अपडेट कर रहे थे चैन्वन टावर्स मुल्तान के चानिज से हस्बे रवायत रवांस साल में रमसान इद फैस्टिवल चारी है फैस्टिवल में कुरोंदाजी के जरे शृये शेहरीों को बेश कีमת इनामाद भी दिये चा रहे हैं चैन्वन टावर्स मुल्तान के मैनेजर जिशान याकूब का कहना है सारिफान के लिए कुरोंदाजी का सिलसला चानल रात तक जारी रहेκα मुलिट्र में वापस आएंगे लेकिन इक शॉट बेक के बाद हमारे साथ में अक्टिंग में दुनिया में भी तहजीद का पुर्वकार चलन कदीम रिवायात और जदीद दौर का जहां हो मिलन रोही का हर रंग आपके संग सच्छी और फौरी खबर का जो सबर 2008 में शहरे लहौर से शुरू हुआ वो 2017 में पंजाब की रूफ रोही तक पहुँच चुका है आज लहौर में सिटी 42 और डेली 42 पैसलाबाद में सिटी 41 और सारे पाकिस्तान में 24 न्यूस का नाम गूँज रहा है लहौर से लंदन तक सिटी न्यूस नेटवर्क की मौजूद की हर जगा है पास आप लहौर में हैं तो हम सिटी 42 हैं आप फैसलाबाद में हैं तो हम सिटी 41 पाकिस्तान में कहीं भी हैं तो हम 24 न्यूस एच्डी हैं और आपका क्याम यूके में है तो हम यूके 44 हैं और अब हम हैं जनुभी पार्जाब की भरपूर आवाज रोही टीवी खबर के सब्सक्राइब आपका साथ हर खबर गहराई और सचाई आपका साथ सिटी न्यूज नेटवर्ग एसामे अजीम उन लोगों पर किया जा रहा है एसीड के ऊपर मैं ये कहूंगी कि गौर्मन ने कोई इनिशेटिव नहीं लिया जनुदाए पर दोज़ना से खबर शामल करें जहां हुकूमत के मुद्द तो पूरी हो गई लेकिन वादे पूरे ना हुए जलालपूर पीरवाला अभेलवे फाड़क पर फ्लाई ओवर बनाने के मनसूबे की सिर्फ इटताही तख्ती ही लग सकी मद्धी चानते हैं हमारे नमाइदा मुश्थाग बुटा से जी मुश्थाग बुटा बताईएगा मनसूबा की इटताही तख्ती तो लग गई काम शुरू क्यों न हो सका जी सबका हकूमत की जानेब से पिछला अलेक्शन लड़ने के लिए लोधरा में आकर यहां पर मुख्तलिव जो जलसे से उनसे खिताब के दोरान यहां पे मुख्तलिव मनसूबों के इलानात किये गे जिन में एक बड़ा मनसूबा जलालपूर पीरवाला रेलवे फलेवर का था जहां पर एक बहूत बड़ा हादसा च्शे मैई को यहां पेश आया था और उस पर ये भी लेख दिया गाता कि ये फलाईवर का जो मनसूबा है एक साल में पाया तक्मील तक पहुंच जाएगा लेकर मुकमत जो है अकूमत का टेनोर खतम होने के बावजूद भी इस मनसूबे पर काम जो है शुरू नहीं हो सका एक एड तक नहीं लगई गई और यहांबर यह बताता चलूँ कि यह जो हादसा पेश आया था जिसकी बुन्यादी वज़ा रेलवे फाटक पर जदीद निजाम ना होने की वज़ा सामने आई थी जिसकी वज़ासे नोच किम्ती जाने जाया हुई थी यह पाटक अब भी उटी निजाम से चाल रहा है अब भी इस पर सिग्नल सिस्टम ना होने के वज़ा से यहां पे जो रेलवे गेट में है वो इस पाटक को एक अंधाजे के तैत बंद करता है और खोलता है इस रेलवे पाटक से रुज़ाना की बुन्याद पर लाखों की जो बहुत शुक्ताग बुटाप हमें अपडेट कर रहे थे कबीरवाला से हबर शामिल करें मुस्लिमी एक नून के हकोमत मुकमल हो गए पर मनसूबे मुकमल ना हो सके लेडिस पार्ट का मनसूबा पांच साल से सुस्रवी का शिकार इसे वारे से मज़ी जानते हैं शहजाद रजा से जी शहजाद बताईए का उसी के एक मिसाल है मैं इस सक मौजूद हूँ कबीरवाला के लेडिस पार्क में जो ये मनसूबा तो शुरू हुआ इसका एक बोर्ट भी लगाया गया लेकिन ये मनसूबा ना कंप्लीट हो सका ना यहाँ पर लेडिस पार्क बन सका हमारे साथ कुछ शहरिया मौजूद है हम उनसे पूछते हैं कि वो इसके बारे में क्या कहेंगे जी आप बताईए शहाद पूरे पाकिस्तान में ये कबीर वाला तहसी एक ऐसी बदकिस्मत तहसील है कि जहां पर कोई प्लेड गराउंड भी नहीं है ना बॉइज ना गर्स बतकिस्मती से यहाँ एक ये लेडिस पार्क का क्याम शुरू हुआ था लेकिन पांच साला दोर में ये पार्क भी अभी तक पाया तकमील तक नहीं पहुंच सका ये बाईसे शर्म बाईसे निदामत बात है कि हम इस शहर के होते हुए भी और इस तहसील के अंदर रहते हुए भी हम यहां पर कोई लेडिस पार्क नहीं है हम मतालबा करते हैं तमाव कुरानों से कि वो ही इस पार्क को जल्द जड़ पाय तकमील तक पहुंचाएं ताकि हमारी माए बेहने इसे मुस्तफिद हो सके जी है जैसा कि आपने शहर्यों की बात सुनी उनने यही कहा कि पांच साल तो मकमल होगे लेडिस पार्क जूंका तू यह मनसूबत आखिर का शिकार रहा और यह मनसूबत पाय तकमील तक नहीं पहुंचा कभीरवाला में इसे कबल भी कोई पार्क नहीं है ना कोई प्ले ग्राउंड है यही शैरियों का कहना है कि आईदा आने वाले जो हुकम रहान है कमस्कम उन्हें यह चाहिए कि इन मनसूबों को भी तकमील पर पहुंचाए और कभीरवाला में कोई बहतर पार्क और ग्राउंड बने जी बहुत शुक्तिया शेहजाद आपका रहीमिया खान से आपको अफडेट करें आपको बताएं कि डैपिटी कमिशनर सुकरात अमान राना की सर्वराही में डिस्ट्रिक स्पोर्स कमेटी का आहम अग्राउथ हुआ है जिसमें डिश्रिक स्पोर्स आफिसर और स्पोर्स अंजीमों के उध्यारों ने शिक्त की है सालाना स्पोर्स कलिंडर को तर्थिव देने के हवाले से जायजा लिया किया है इसी अवाले से बात कर लेते हैं बेरो चीफ रेंग अर्हान से आसिम सदीग से जी आसिम सदीग तफिलात से अगा कीजिएगा धिया जाए जिसमें किर्कट, फुटव काल, हागीत, बटीड, सब्भी में चैलों को सब्सकございます शामल किया जाए और तो फाहर पारिए। किरी दो अपद ऑन कृ wz aja successful को हडाया जारी के निखतना ने करें उसको सरगर्मिया हासल कर सके और स्पोर्ट जिम्निस्यम के हवाले से उलने हदाया थी कि चेल, खिनार्स और मनेज्मिन्ट के लएदर लगा कमीटियां से श्चीर ले जासे तमाम कमीटियां पर इंज्वामी महामलात को देखे हैं और स्वीच सदार ना जाने वरे जिम्निस्ट की दुखने सकतम कर देखे हैं ये बहुत शुक्या आसिम्स भी काफर में अपडेट कर रहे थे मियावाली से हबर शामिल करें MSDHQ डॉक्टर अमीर एमध हान का ट्रॉमा सेंटर का अच्छान दोरा है MSDHQ डॉक्टर अमीर एमध हान का अच्छान दोरा का अच्छान दोरा का अच्छान दोरा को चेक किया कि आया वो जिप्टी ठीक तरीका से सारा अंजाम दे रहे हैं कि नहीं उसके अलावा मरीज लवा है की मौऌजू ते ट्रामा सेंटर में नवसे दिर्यास किया कि आया अ Арँमिलक का रवया है उनके साथ कैसा है उसके अलावा मैं आपको बताता है कि लोग ट्रामा सेंटर में गर्मी ही की शिदद को काम करने के जिए पर मरीजों के लिए पांच चिलर लगाएगे हैं जिनकी मालियत पांच लाक रुपाए है उनको चेक किया कि आया ये ठीक नस्ट हो रहा है ये चल रही है ये इस वाले थे उन्होंने डॉक्सर के रहा है जारी करते हुआ कि यहापके आने बाले जो मरीजों हैं उनका ख्याल अगर उनको तिब्धी इंदाद बेतर तरीके से दी जाए उनको अगला एलाज होता है जी बहुत शुक्ति आख्तर मिजासा आपकर उप्रॉज वाहावलपूर की अड्मिनिस्ट्रेटिव एग्जेक्टिव टुमेटी का अहम इज्रास मनाकित हुआ जिसमें सेक्रेटरी ह मेल्स पंजाब के नुमाइदों ने शिरकत की है सीवल बीवी एच और जूब्ली एस्पताल की सुरतहाल का जाइजा लिया क्या है तफसिला जानते हैं अतर लाशारी से जी अतर अगा कीज़ेगा हूँ जी बिलकुल ऐसे है काईदयाजम मेडिकल कालेज बहावलपूर की जो अड्मेस्टेटिव एग्जेक्सिव कमेटी है उसका एहम इजलासाज मनकेद दूए है जिसकी सरवाही प्रिंस्पल काईदयाजम मेडिकल कालेज दक्र जावेद इकपाल ने की है और ये बन्यादे कि क्या सुरप्धाल है कितना पर्चेज करना है कौन कौन सा सामान लेना है और किसी हिसाफ से उसके लिए बजट जो है वो कितना जरूरी होगा तो उसके लिए आज जो है वो मीटिंग हुई है जिसमें खास और पर अद्वियाद की फ्राहमी का जो है जो जायज़ा लिया जी बहुत शुक्रिया आतला शारी आप हमें अपडेट कर रहे थे यौमे शहादत अज़्धाली के मौका पर सिक्योटी प्लैन चारी कर दिया गया डिस्टिक मुलतार में कुल बारा जलूस और दस मजालिस का इनकाद होगा सिक्योटी प्लैन में कल 1713 पुलीस अफसरान औ मुलासमान अपने फ्राइसर अंचाम देंगे जूटी पर अंचाम देंगे जिए जिए जूटी जूटी पर अंचाम देंगे जिए बहुर्श शुक्री आपका स्यासत के मिदान से आपको आहम खबर से आगाह करें आपको बताएं के दोस्त महमद खोसा ने खामोशी तोड़ दी है कहते हैं कि मेरे वालत के साथ कोई एक खलाफात नहीं बीटी आई में जाने का फैसला मेरे वालत का था मैं वालत का साथ के साथ हूँ पूरी फैमिली तैरीक इंसाफ में शामिल हुई है इस यह वाले से बात करने भी है अलियक बसे एच्छी अलियक बर तफसिलात शगा कीजिए का अबिदी जिरे राफ जिया बोस्त मॉम्मक खोसा ने भी जाना चल रहे बात के साथ किसी किसम के कोई इक खलाफात नहीं है पिटी-ाई में जाने का फयतना ओवालित साथ पिटी-ाई में था फ signed के र년마 जो है उनके किसी किसम के पी खिलाफाथ निहीं है फिलाफाथ में बहुशesz घू खिलाफाथ ब से अपडेट कर रहे थे गुजिशतरात मस्तोंध धमाके में तोनसा का जवान शही दाुए हुगा मुनीर अहम्द शहीर का नमाज जनाजा चार बजे अदा किया जाएगा। शहीरॐ का मुनीर अहम्द अध्यानी अफसी में सूब़दार मेजर थे। इसी अवाले से मज़ी जानते हैं असमत बुज़दार से जी असमत बुज़दार बताईए का बाई जो शहीद हुआ है तो उन्हीं पर फखर हैं उनकी वालिद का बुज़दार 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 आपका कुछ बात करें मौस्मी ब्हारी के हवाले से तो मलताम में गैस्टों की मरीजों की इतादाब में इजाफा होने लगा है गैस्टों के 269 मरीज शहर के मुक्तलिफ सरकारी हस्पतालों में दाखिल हैं इसी हवाले से बात कर लेते हैं आमिर डोगर से जी आमिर अपडेट कीजेगा जी बिलकुल मुलतान शहर में गैस्टों के वार जो है थबने का नाम ही नहीं ले रहे गुजिश्चा 24 घंटे के दोरान मुलतान के मुक्तलिफ सरकारी हस्पतालों में 269 मरीज रिपोर्ट हुए हैं मुलतान के जिन हस्पतालों में ये मरीज रिपोर्ट हुए हैं इस सिलसले में बात हुई थी कि आखिर वज़ा किया है कि लोग गैस्टों का इतनी बड़ी तदाद में शिकार हो रहे हैं तो डॉक्टर अताओर रहमान का और दूसरे डॉक्टर का यही कहना था कि शैरी खाने पीने में बदहतियाती कर रहे हैं साफ पानी का इस्तमाल नहीं कर रहे हैं बाहर जो हैं ठेले वाले उनसे बच्चे गहर मैयारी गहर जरूरी चीज़ें लेकर खाते हैं जिसकी वज़ासे गैस्टों के मरीजों की तदाद में इजाफा हो रहा है दूसरी जानिब मुलतान का दरजा अरारत भी कम नहीं हो रहा है महकमा मौसमियात के मताब पर से रजू करें जी बहुत शुक्रिया आमीर डोगर आप हमें अपडेट कर रहे थे आगे बड़े मौसम के हावाले से बात करें मियावाली में शदीद गर्मी का राज़ पर करार सूरज आग बरसाने में मसरूफ बारा 24 टेगरी पर पहुँच किया लोड शेडिंग और गर्मी के सताये शेयों का कोई हाल नहीं यहां पर जीद जानते हैं जी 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 जीद शवतर बताईए का आप देख सकते हैं कि गर्मी से सतारे मियाँ वाली के जो लोग हैं वो यहां पे नहर में नहा रहे हैं नहर के किनारे नहर के ठंडे पानी में डुबकिया लगा रहे हैं और अगर मेकमे मौसमियाद के वाले से मैं आपका हुँ तो यहाँ पर मेरिय Tut रिकार्ड के है गया तिर HC मीयाँ वाली का दर्जा रहा ही। टॉलियों की सूरत में आया है इसी है वाले शामारे साथ बहुत सारे शारी मौजूद है इंसे हम बात करते हैं अच्छा सर बताईएगा क्यों यहां पे आपने नहर का रोक किया है क्या वजाए गर्मी की शिदत कैसी है गर्मी की शिदत बहुत जाद है सुबों से बिजली नहीं है हकुमत अपने वादे में नकाम हो चुकी है क्या हमने लोडशेटिक खतम कर दिये बिलकुल लोडशेटिक उसी तरह जारी सारी है नवाद शरीफ होकुमत और शबाद शरीफ के दावे बिलकुल जूटे निकले है जिसमें मेर बहावलपůr के सीवरेच मसाल पर अमला पर वरस पड़े इसे वाले से मजीश जानते हैं महमुस जहीर से जी महमुस जहीर बताएचे का जी बहावलपूर शहर में सीवरेच का जो मसला सर उठा चुका है बहुत जादात तक बढ़ चुका है फिर उसके बाद क्राउन फेलियर होने लगे और उसके बाद वो मिशीने जो सक करती थी उस गट्रों के गंदे पानी को वो जब तमाम की तमाम खराब होने का इंकिशाफ हुआ जो के आठ माँ से खराब थी तो इस हवाले से मेर बहावलपूर ने फूरी तो पर हंगामी इज इजलास कलब किया है और इस इजलास में क्या फैसले किये जा रहे हैं क्या एकदामात लिये जा रहे हैं जानते हैं मेर बहावलपूर अकील नजम हाश्मी साब से मेर से बताईएगा बहावलपूर शहर गंदेगी और गट्रों के पानी में डूबा हुआ है आपकी नजामत से ही ठीक करने की कोशिश कर रहा हूं लेकिन मुझे बहुत ही दुख से ही कहना पड़ता है कि मिनस्फिल कारपरेशन का स्टाफ जो है वो बिलकुल कारपरेटिव नहीं है और अपने काम चोरी की इतनी आदत पर चुकी है कि वो काम करना ही नहीं चाहते हैं मैं कंक्रीड किसम के स्टेप्स लेना चाहता हूं इस सिल्सले में आज मैंने ये हंगामी मीटिंग बलाई है तमाम स्टाफ के साथ और जो रिस्पॉंसिबल्स होंगे मैं बताना चाहता हूं अपने लोगों को कि उनके खिलाप सख से सखत कारवाई की जाएगी मैं बिलकुल ना सपेर करूंगा रिस्पॉंसिबल्स को और ये जतना भी त伙ाही मची आ उसके जिमेधार जो हैं उनको पऽ्भिक के सामने बेनकाब करूंगा कि कौन ये क्राइम कर रहा है अवां के साथ और इन्शालत अला अपनी जिमेधारी जो मैं आदा करूंगा और मेरी जिमेधा अवाम को जो है असल सूरतिहाल से अगाख करूँगा और बहुत जल्द मैं वो तमाम हकाइक से परदा उठाऊंगा कि किस तरह से एक साज़िश की तहट इस शेयर के लोगों के साथ ये बही माना सलोक किया गया है तो इसके हवाले से जी बहुत शुक्रिया महमूज जहीर आपका मौसम के असरात के हवाले से बात करें तुमिया वाली गर्मी के बाइस प्लाजा में चनरेटर को आग लगई लोड शेडिंग के बाइस जनरेटर मुसल सल तीन घंटों से चल रहा था जनरेटर की हीट और शदीद गर्मी से जनरेटर की बैटरी फट गए आग पर काबू पाली अगया कोई जानी नुकसान नहीं हुआ इस वाले से मज़ी जान लेते हैं अख्तर मजास से जी अख्तर मजास बताईए का जी बिलकुल मियाँ वाली में गर्मी की जो सूरते हाल है वो इंतहाई अपतर है उसके इलावा मैं आपको बताता चलू कि मियाँ वाली में आज लोड शेडिंग भी जारी है और पिछले दो घंटों से मियाँ वाली में बिजली बांदा है जिसकी वज़ास यहां पे जनरेटर मसलसल दो घंटों से चाल रहा था जिसमें हीट की वज़ा से इसमें जो बैटरी है वो फाट गया उसकी वज़ासे जनरेटर को आग लागी है हमारे साथ कुछ दोस्त मौजूद है, बताइए कि यह क्या मौमला हुआ है? बताइए कि यह क्या मौमला हुआ है, बताइए कि यह क्या मौमला हुआ है? गया, एक्सिवेटर और जलही इंतजामिया की ट्रक्रों की मदद से ट्रक को निकाला गया। गड़ा है इसको जो है वो ट्रैक्टर ट्राली के जर्गे जिले इतिजामिया की मट्टी का भराओ किया जा रहा है इसको दुबारा भरा जा रहा है लेकिन किसी भी वक्त जो है वो दुबारा अगर हैवी ट्रैफिक यहां से उज़रती है तो उसके भी धस जाने का जो है वो जो जगह है इसका पक्का भराओ किया जाना चाहिए यहां से रोड को जो है वो सही अंदाज में बनाया जाना चाहिए ताकर दुबारा से यह हाथ तो